और दुनिया के सबसे उचे युद्ध शित्र सियाचिन में एबलांच यानी बरफिला तुफान की चपेट में आने से भारती सेना के दो जबान शहीद हो गए हैं दक्षडी सियाचिन ग्लेशियर में 18,000 फुट की उचाय पर शनिवाद को सेना के पेट्रोलिंग पार्टी बरफिले तुफान की चपेट में आ गए एबलांच रेस्क्यू टीम, MRT तुरंथ हरकत में आई और पेट्रोलिंग पार्टी के सभी सदस्यों को बाहर निकालने में कामियाब रहे इसे बीच सेना के हेलिकॉप्टर्स के ज़रिये जवानों को सुरक्ष स्थान पर ले जाया गया लेकि मेडिकल टीम के सभी प्रयासों के बावजूद सेना के दो जवानों की जान नहीं बचाय जा सकी इसे पहले सियाचीन ग्लेशर में 18 नवंबर को भारते सेना की पोस्ट बरफीले तुफान चपेट में आ गए थी उस दिन आठ सदस्यों की पेट्रोलिंग टीम तुफान में फसी थी इस घटना में चार जवान शहीद होए थे जबकि दो स्थानी नागरिकों की भी मौथ हो गई थे तो सियाचीन में आए हुए बरफीले तुफान की चलते दो जवान शहीद हो गए है पेट्रोलिंग के लिए निकले थे लेकिन इसी दुरान शरीवार को आए एवलांच में वो फस गए बचाने की कोशिश की गई लेकिन दो जवानों को बचाय ना जा सका